लॉरेंट चिवेलियर जिसकी उम्र 15 साले डिजॉर में रहने वाला एक नौटी लड़का है जो जास से प्यार करता है हमेशा अपनी कक्षा में हाइस ग्रेट प्राप्त करता है अब इंडोचाइना युद्ध का विरोध भी कर रहा है और इस बार वार्व के हाई लोगों के बढ़ने है और उसकी एक लविंग मॉम क्लारा और दो बड़े भाई थॉमोस और मार्क है थॉमोस और मार्क बहुत हुश्यार है जबकि लॉरेंट नौटी और मस्टर बेटिंग में बिजी रहता है एक दिन उसके दोनों भाई रात में आकर उसके कपड़े फार देते और अपने बंदू का मेजर में लेने लगते है कि किसका कितना बड़ा है तब उनकी मेट वहाँ आ चाती है लॉरेंट अपनी माम क्लारा को एक प्रेमी के साथ देखता है तब वह परिशान हो जाता है और अपने डार्च चार्ल्स को बताने के लिए दोड़ता है चार्ल्स वह उसकी कुछ भी नहीं सुनता डिनर के टाइम उसके दोनों भाई कोड वर यूच करके उसके मस्टरबेटिंग का मजाग करते है क्लारा लॉरेंट से प्यार जाता थी है लेकिन उसकी अफेर के बारे में जानकर लॉरेंट नाराज है एक राध थामस और मार्क लॉरेंट को एक वैशाले में लेके जाते जहां लॉरेंट एक वैशा फ्रेडा के साथ इंटिमेट हो कर अपनी वरजनेटिक हो देता है लेकिन वहाँ भी उसके शरब भी भाई कियाने से वह अपना काम पूरा नहीं कर पाता परेशनों को लॉरेंट एक सकाउटिंग टिप पर निकल जन चा जाता है उस से पता चलता है कि उसे हार्ट मरमर नम की एक बीमारी जिसकी वज़े से उसका हाड़ काफी तेज आवाज करता है उनके केतोलिक सूल में लॉरेंट के शिक शक्षक ने सुझाए जाओ दिया कि लॉरेंट की बीमारी ने उससे मैच्चर कर दिया जिसकी से वह अपनी पढ़ाय में काफी अच्छा कर रहा है और क्लारा से वह लॉरेंड की और अड़र की तरीके से व्यावार करने को कहता है लॉरेंड को एक अस्पताल में इलाज की अवशक्ता हुती है वह और क्लारा एक होटेल में इंट्री करते है वह सेक्रेटर के कलती से क्लार और Lauren को एक ही कमरा बुक करना पड़ता है और यह देखते हुए कि होटल पूरी तरफ भरा हुआ है एक्स्ट्रा कमरा उपलब्द नहीं है उन्हें की कमरे में शेर करना पड़ेगा Lauren होटेल में दो लड़किया Helen और डिफनी से में दिल्चस्पी लेता है और अब वह अपने मा को नहाते हुए देखता है इस पर Clara उसे थपड़ मार देती है Lauren Helen के उसके साथ इंटिमेट होने को कहता है Helen कहते है कि वह अभी सेक्स के लिए रेडी नहीं है Clara फिर अपने प्रेमी से मिलने जाती है लेकिन इस बार उसका ब्रेक अब हो जाता है तब वे उद्धास हो जाती है और Lauren उससे दिलासा देता है और कहता है कि उसके लाइफ में जल्दी एक नया बंदा आएगा एक दिन बहुत ज़दा ड्रिंग करने के बाद Lauren और Clara इंटिमेट होते है और तब Clara यह शो करती है कि यह फिर से नहीं दावरा जाएगा और इसके बारे में वह किससे सब बात नहीं करेगा लेकिन वह पच्छतव के साथ Helen के रूम में जाता है और उसके साथ सेक्स करने को कह लेकिन Helen उसे वहाँ से भगा देती बाद में Lauren अपने कमरे को छोड़ देता है और Helen को बैकरने के आसफ़ल कोशिशन के बाद वह डेफनी के साथ रात बिताता है तब ही उन्हें किसी के आने के आहट आती और Lauren वहाँ से भाग जाता है और देखता है कि वह अपने भाई और लाट को साथ में ब्रेक बास कर रहे है तोड़ी देर तक सरनाडा होता है और Lauren के फटनी लगती है और फिर सब Lauren के नंगे पाउ को देखकर हसन लगते है Lauren भी उनके ओपर शामिल हो जाता है और यहाँ पर मूवी का एंड होता है दोस्तो अगर यह Movie Explain वीडियो आपको स्ट्रिप करना मुद बोलना दोस्तों मिलते अगले Movie Explain वीडियो में तब तक के लिए Goodbye Be Safe and Be Healthy